तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले क्वेश्चन को देखो, ये भी एक जेईई मेंस में आया हुआ <laughs> क्वेश्चन है। तो कहते हैं स्पेस स्पेस शिप है, वो ऐसा आपको डायग्राम में दिखाया गया है, spaceship stationary sweeps stationary inter party interplanetary dust. तो एज ए रिजल्ट इसका मास इंक्रीज हो रहा है, ठीक है, D M by D T, mass is increasing, D M by D T, mass as a function of time is increasing. Spaceship का मास बढ़ रहा है, मतलब वेरिएबल मास प्रॉब्लम है, that is variable mass problem होता है फिजिक्स में, उससे रिलेटेड क्वेश्चन है। तो v the instantaneous velocity, तो इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन कितना होगा। अब देखो जो फोर्स होता है वो होता है rate of change of momentum d P upon d t. तो यहाँ से मतलब अगर वेरिएबल मास के लिए जब मैं लगाई, लगाता हूँ तो momentum is equal to M V, और वेरिएबल मास के लिए क्या करते हैं भाई, इसका डेरिवेटिव ले लेते हैं। तो अगर मैं इसका डेरिवेटिव ले लूँ तो देखो मुझे क्या मिलने वाला है। तो जब मैं इसका डेरिवेटिव ले लूँगा तो M d V over d T और प्लस, अ, यहाँ से भी d M over d T, rate of change of mass. तो फाइनली अगर हम इसको देखेंगे d v over d T तो ये आ जाएगा फोर्स, ये एक्सटर्नल फोर्स है ऑन द सिस्टम। तो अगर ये स्पेस में है, कुछ है नहीं, तो external force on the system क्या है बोलो, जीरो है। तो एक्सटर्नल फोर्स जीरो और d v upon d t instantaneous acceleration बनेगा। तो ये पूरा अगर इसमें मैं रखूँगा तो ये जो बनेगा जीरो और ये आ जाएगा एम ए और प्लस वी। तो d m upon d t की जो वैल्यू होगी, d m upon d t वो ऐसा दिया हुआ है, तो d m upon d t जो है वो v t square, d m upon d t की यहाँ वैल्यू देखो तो d m upon d t यहाँ दिया हुआ है, तो d m upon d t as a function of time t is equal to b v square और as a function of to time t. तो इसका मतलब ये हुआ d m upon d t is equal to b v square as a function of time t और डिवाइडेड बाई, यहाँ से तुम देखोगे तो, डिवाइडेड बाई यहाँ कुछ नहीं वन आएगा, तो यहाँ से आ जाएगा माइनस बी वी की power Q as a function of time t is equal to M A. तो इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन की वैल्यू जो बनेगी बी और टी और ये आ जाएगा M. This is the final solution of this problem, minus B minus B V Q T. तो इस हिसाब से हमारा थर्ड ऑप्शन मैच कर जाता है। Thanks for watching this video. अपना बहुत ख्याल रखो, मोटिवेटेड रहो और हमारे चैनल के साथ बने रहो प्यारे बच्चों। Thanks for watching video.